प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है कार्यक्रम आजकल। विषय, मॉनसून की दस्तक। आलेख परितोष दीक्षित का। हमारे देश में गर्मियों की शुरुआत से ही मॉनसून की चर्चा होने लगती है। जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाती है वैसे वैसे हर खास आम मॉनसून के आने की चर्चा करने लगता है। सूखे नदी, तालाब, बावड़ी और ताल तलैया के साथ साथ पशु पक्षी भी मॉनसून की बारिश का इंतजार करने लगते हैं। गर्म हवाओं से कई मौतें भी हो जाती हैं। किसान भी अपनी फसल के लिए मॉनसून की बारिश पर निर्भर है। हमारे देश में तो मॉनसून किसानों के लिए एक प्रकार का जुआ साबित होता है, जिस पर पूरी फसल निर्भर करती है। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि आखिर ये मॉनसून है क्या। मॉनसून शब्द अरबी भाषा के शब्द मौसमी से बना है। मौसमी का अर्थ है हवाएँ। सरल भाषा में मॉनसून वे मौसमी हवाएँ हैं जो बारिश लाती हैं। हमारे देश में दो तरह का मॉनसून होता है। मॉनसून पूरी तरह से हवाओं की दिशा पर निर्भर रहता है। एक दक्षिणी पश्चिमी मॉनसून होता है, जो ग्रीष्मकालीन मौसम में सामान्यतः जून से अक्टूबर माह तक रहता है, जबकि दूसरा मॉनसून उत्तरी पूर्व मॉनसून कहलाता है, जो सर्दियों के महीनों में आमतौर पर नवंबर से जनवरी माह तक रहता है। इन दोनों ही मॉनसून में बारिश होती है, लेकिन जून से अक्टूबर महीने तक रहने वाले दक्षिणी पश्चिमी मॉनसून में अधिक और नवंबर से जनवरी महीने तक रहने वाले उत्तर पूर्वी मॉनसून में कम बारिश होती है। एशिया के बड़े देश भारत में गर्मियों के मौसम में अधिक तापमान होने के कारण वातावरण गर्म हो जाता है। हवा के गर्म होने से वो हल्की होकर बहने लगती है। इस वजह से कम वायुदाब का क्षेत्र बनता है। ये कम वायुदाब वाला क्षेत्र अधिक वायुदाब वाले क्षेत्र की हवा को खींचता है। इस वजह से महासागरों के पास जहाँ हवा का घनत्व ज्यादा रहता है, वो कम दबाव वाले क्षेत्र की ओर खिंचने लगती है। विज्ञान का भी नियम है कि हवा हमेशा उच्च वायुदाब से कम वायुदाब वाले क्षेत्र की ओर बहती है। परिणाम स्वरूप महासागरों से ये हवा मानसूनी हवा के रूप में हमारे देश की ओर बहने लगती है। हमारे देश में मानसूनी हवा हिंद महासागर और अरब सागर की तरफ से आ रही हवाओं पर निर्भर होती है। जब ये मानसूनी हवाएँ दक्षिण पश्चिम तट से टकराती है तो भारत सहित आसपास के देशों में बारिश शुरू हो जाती है। सामान्यतः दक्षिण पश्चिम मॉनसून एक जून तक केरल के तटीय इलाकों तक पहुँच जाता है और बारिश शुरू हो जाती है। धीरे धीरे ये मॉनसून उत्तर दिशा की ओर बढ़ने लगता है और जून महीने के आखिर तक पूरे देश में फैल जाता है।
मॉनसून से तापमान में कमी होती है, लेकिन हवा में नमी की मात्रा बढ़ जाती है। अरब सागर से आने वाली मॉनसून की हवाएँ जब उत्तर दिशा की ओर बढ़ती है, तब बंगाल की खाड़ी से गुजरने वाली मॉनसूनी हवाएँ भी उत्तर दिशा की ओर चलती हैं। दूसरी ओर सर्दियों के मौसम में जब जमीन ठंडी होती है, तब शुष्क हवाएँ उत्तर पूर्वी मॉनसून बनकर चलती है। ये उत्तर पूर्वी मॉनसून भी देश के हर हिस्से में फैल जाता है और बारिश होती है। लगभग सितंबर महीने से लेकर जनवरी तक सर्दियों के मौसम में होने वाली ये मॉनसून की बारिश कम तो होती है, लेकिन सर्दियों में होने वाली फसलों के लिए बहुत उपयोगी रहती है। हमारे देश में सामान्यतः औसत बारिश 116 सेंटीमीटर होती है। वहीं जैसलमेर में 20 सेंटीमीटर और चेरापूंजी में 1100 सेंटीमीटर बारिश होती है। इस आंकड़े से ये पता चलता है कि हमारे देश में कहीं बाढ़ तो कहीं सामान्य वर्षा तो कहीं सूखे के हालात साल भर बने रहते हैं। मॉनसून की चर्चा में श्रोताओं को ये बताना भी समसामयिक होगा कि वातावरण में हो रहे बदलाव के कारण मॉनसून की स्थितियों में भी फेरबदल हो रहा है। पृथ्वी के वातावरण में गर्मी बढ़ने से भारत, पाकिस्तान और नेपाल में कम बारिश होने लगी है। ऐसे में जबकि इन देशों के किसान ही नहीं बल्कि बड़ी आबादी मॉनसून पर निर्भर है, तब हम सबको मिलकर ग्लोबल वार्मिंग के खतरे से निपटने के उपाय सोचना चाहिए, जिससे आने वाली पीढ़ियों का भविष्य सुरक्षित हो सके।